हाय एवरीबॉडी, और आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सेक्शन वन से लेकर फोर तक Indian Penal Code के जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जुरिस्डिक्शन के बारे में बताते हैं कि भी आप आईपीसी को कहाँ कहाँ और किन किन लोगों पर एप्लीकेबल कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि भी जो बेसिक पॉइंट्स है जिन पे क्वेश्चंस बनते हैं आईपीसी के, वो भी हम देखेंगे। तो सबसे पहला है कि भी आईपीसी को ड्राफ्ट कब किया गया था और किसके द्वारा किया गया था। तो जो फर्स्ट इंडियन लॉ कमीशन था, जिसके अध्यक्ष थे, हेड थे जो मिस्टर मैकॉले, उसके द्वारा जो है Indian Penal Code को ड्राफ्ट किया गया था। नेक्स्ट है कि भी ये पास कब किया गया था, लेजिस्लेचर के द्वारा इसे सहमति जो है वो पास जो किया था वो 6 अक्टूबर 1860 को किया गया था। इस पे क्वेश्चन बनता है, मैं इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि मिस्टर मैकॉले से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया भी था कि भी आ, किसके द्वारा जो है, किसकी अध्यक्षता या किसके अंडर जो है Indian Penal Code को ड्राफ्ट किया गया था और इसको पास कब किया गया था लेजिस्लेचर ने। तो ये डेट्स और ये जो पर्सन, इनका जो नाम है याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम देख लेते हैं सेक्शन वन से लेकर फोर तक Indian Penal Code वो क्या कहता है। आईपीसी का सेक्शन वन से लेकर फोर जो है वो एप्लीकेबिलिटी ऑफ आईपीसी के बारे में बताता है, क्योंकि देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि जो कानून आप पढ़ रहे हैं कि वो कहाँ कहाँ पर लागू होता है। अब ऐसा नहीं है कि भी कोई एक पर्टिकुलर लॉ है वो हर जगह एप्लीकेबल हो। जनरली होता है, हर देश के अपने कानून होते हैं, वो पूरी टेरिटरी पर लागू होते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पर्टिकुलर स्टेट के लिए कोई या पर्टिकुलर एरिया के लिए वो कानून बना दिया जाता है। तो यहाँ पर आईपीसी के सेक्शन वन से लेकर फोर तक यही बताता है कि भी आईपीसी को आप कहाँ कहाँ लागू कर सकते हैं, किन किन जगहों पर और किन किन लोगों पर। तो राइट, सेक्शन वन से लेकर फोर जो है एप्लीकेबिलिटी ऑफ आईपीसी बता रहा है। अब देखिए सेक्शन वन जो है वो टेरिटोरियल एप्लीकेबिलिटी बताता है, मतलब क्षेत्र के हिसाब से एक ओवरऑल व्यू बता रहा है इसमें कि भी ओवरऑल जो है आईपीसी को आप कहाँ कहाँ पर लागू करेंगे। लेकिन जो आगे बाल की खाल जो निकालता है वो आगे के सेक्शन है टू से लेकर फोर तक। तो जनरली सेक्शन वन जो है वो ये कहता है कि this act shall be called the Indian Penal Code, मतलब इस एक्ट को जो है वो Indian Penal Code कहा जाएगा और and shall extend to the whole of India. और देखिए यहाँ पर शेल वर्ड यूज़ हुआ, मे नहीं हुआ है। मे होता तो हो सकता है कि इस्तेमाल हो या ना हो, बट शेल का होता है कि भी ऐसा होना ही होना है कि भी इस एक्ट को जो है पूरे भारत के ऊपर लागू किए जाए। लेकिन उसमें वहाँ लिखा हुआ है except the state of Jammu and Kashmir, मतलब जम्मू एंड कश्मीर को छोड़कर जो बाकी का एरिया बच जाता है इंडिया जिसे हम कहते हैं, वहाँ पर आईपीसी को एप्लीकेबल किया जाएगा। अब जम्मू एंड कश्मीर को क्यों छोड़ दिया गया है, क्योंकि आप जब बेयर एक्ट पढ़ते हैं तो उसके फर्स्ट सेक्शन में ही ये बता दिया जाता है कि भी ये कहाँ कहाँ होता है, और जनरली मोस्टली सब में क्या है एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर लिखा ही हुआ, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर के अपने खुद के लॉज हैं, उन्होंने आईपीसी की जगह अपना भी एक कानून बनाया हुआ है। तो हर एक कानून जो उन्होंने अपने अलग से बनाए हुए हैं, तो ये जो बाकी भारत पे, इंडिया पे जो लॉ एप्लीकेबल होते हैं वो जम्मू कश्मीर पे नहीं जाते हैं। वहाँ पर क्लियरली मेंशन कर दिया गया है except the state of Jammu and Kashmir. Section two of IPC क्या कहता है देख लेते हैं। Punishment of offences committed within India, मतलब कि आ, वो ऑफेंसेस, वो एक्ट जो ऑफेंसिव एक्ट है अगर वो इंडियन टेरिटरी के अंदर कमिट किए जाते हैं तो वो पनिशेबल है। विद इन इंडिया को इंटर टेरिटोरियल भी बोलते हैं, ये टर्म भी यूज़ करते हैं। तो क्वेश्चन में कई बार इंटर टेरिटोरियल लिख देते हैं विद इन इंडिया की जगह, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, सेक्शन टू में विद इन इंडिया के बारे में ही है। तो ये जो सारा है मैंने बेरेक से लिखा, आप उसे देख सकते हैं। इसको मैं आपको सिंप्लीफाई कर देती हूँ। Every person shall be liable to punishment under this code. यहाँ पर इंपॉर्टेंट है एवरी पर्सन, मतलब हर व्यक्ति, चाहे वो इंडियन हो, नॉन इंडियन हो, फॉरेनर हो, चाहे वो कोई लिविंग हो, नॉन लिविंग पर्सन हो, कोई भी हो, एवरी पर्सन जो पर्सन की डेफिनेशन में फॉल करता है, every person shall be liable to punishment. अगर वो कोई ऑफेंसिव एक्ट करता है तो वो पनिशमेंट के लिए लायबल होगा। इसका next part, and not otherwise for every act or omission contrary to the provision thereof of which he shall be guilty within India. अब देखिए उसका जो एक्ट है विद इन इंडिया होना बहुत ज़रूरी है और उसके एक्ट को एक ऑफेंसिव एक्ट होना ज़रूरी है कि अगर वो कोई एक्ट करता है तो आप चेक करते हैं कि भी आईपीसी में क्या उस एक्ट को ऑफेंसिव एक्ट कंसीडर किया गया, अगर हाँ वो ऑफेंसिव एक्ट है तो ही आप उसे आईपीसी के अंडर पनिशमेंट दे सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं। अब देखिए कुछ ऐसे ऑफेंसेस होते हैं जिनके लिए स्पेशल लॉज बनाए गए हैं, जैसे कि मैरीटाइम वाले जो होते हैं, फेरा और फेमा जो एक्साइज ड्यूटी वगैरह इनसे रिलेट करते हैं, या फिर जो इंटरनेशनल लॉज से जो रिलेट करते हैं, जिनके लिए पर्टिकुलर स्पेशल लॉज बनाए गए हैं। तो आप उन ऑफेंसेस को उन स्पेशल लॉज में ट्रीट करेंगे। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप उसको घसीट के आईपीसी के अंदर लाओ और उसमें पनिशमेंट दो। तो उन स्पेशल ऑफेंसेस के लिए जो लॉज बने हुए हैं उनके अंदर ही आप उसे ट्रीट करेंगे। तो यहाँ पर तीन चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट है। एवरी पर्सन की भी कोई भी जो ऑफेंस कमिट करेगा वो पनिशमेंट के लिए लायबल होगा। विद इन इंडिया उसका जो एक्ट है विद इन इंडिया होना चाहिए। थर्ड है कि जो उसका जो एक्ट है वो एक ऑफेंसिव एक्ट होना चाहिए अंडर आईपीसी। तो आईपीसी के अंदर वो अगर ऑफेंसिव एक्ट है, अगर उसका वो गलत काम है जिसके लिए पनिशमेंट दी गई है, तो आप उसको आईपीसी के अंडर जो है पनिशमेंट दे सकते हैं, दे सकते हैं मतलब ऑफ कोर्स अगर वो ऑफेंस है तो आप पनिशमेंट देंगे ही।
सेक्शन टू में जो विद इन इंडिया बोला गया है, मतलब इंडियन टेरिटरी को आप किस तरह से कंसीडर करते हैं, क्या सिर्फ जो भू क्षेत्र होता है, भूमि का जो एरिया होता है उसी को विद इन इंडिया कहते हैं, या फिर जो समुद्र तट से किस तरह से उसको आप नापते हैं कि भी इसे विद इन इंडियन टेरिटरी माना जाता है। तो जो कॉन्टिजियस जोन होता है, सी जेड जिसे बोलते हैं, समुद्र तट से, वहाँ से 12 नॉटिकल माइल्स तक उसे इंडियन टेरिटरी कंसीडर किया जाता है। ये बेसिकली इंटरनेशनल लॉज में होता है, तो आपको सिर्फ एग्जाम पर्पज से याद रखिए कि जो कॉन्टिजियस जोन होता है सी जेड वो 12 नॉटिकल माइल्स होता है, और जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिकल जोन होता है ई ई जेड वो 200 नॉटिकल माइल्स तक होता है। तो वैसे जनरली क्वेश्चन पूछते नहीं है, बट फिर भी पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए विद इन इंडियन टेरिटरी कितना, किस तरह से कंसीडर करते हैं उसको हम, राइट। अब सेक्शन टू जो है वो एक मैक्सिम को फॉलो करता है, इसका यूज़ किया गया है, this is nullum tempus occurret regi. Pronunciation ठीक ना हो तो इट्स ओके, बट ये एकदम सही लिखा है मैंने, उसको देखिएगा। इसका मतलब होता है there was no fixed period of limitation और fixed time for launching a criminal proceeding under CrPC. अब देखिए, अगर कोई ऑफेंस आज कमिट कर दिया जाता है लेकिन पता नहीं चलता है छः महीने या साल भर तक की भी उस पर्सन ने उस ऑफेंस को किया है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप, आप छोड़ देंगे उस पर्सन को कि भी बहुत लंबा समय हो गया, अब इसको क्या ही हम पनिश करेंगे। तो जो अगर ऑफेंस है तो वो आपको पनिशमेंट जो है आपका पीछा करेगी, जब आप पकड़े जाएंगे तब आपको उस ऑफेंस के लिए पनिश किया जाएगा। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि भी ये मैक्सिम कौन से सेक्शन में यूज़ होती है, तो वो सेक्शन टू है आईपीसी का। ओके, तो आप जब सेक्शन टू पढ़ेंगे तो उसके साथ आप सेक्शन फोर को भी पढ़िए, क्योंकि एक विद इन इंडिया के बारे में बात करता है और सेक्शन फोर जो है एक्स्ट्रा टेरिटोरियल के बारे में बात करता है, तो ये बहुत रिलेटेड है। अब एवरी पर्सन जो सेक्शन टू में यूज़ हुआ है, लेकिन उसमें कुछ एग्जाम्पशंस हैं। एग्जाम्पशन मतलब एवरी पर्सन में आप हर व्यक्ति को कंसीडर नहीं कर सकते, कुछ स्पेशल लोग होते हैं जिन्हें, जिन पर आप क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं चला सकते हैं एक पर्टिकुलर टाइम तक। वो है कुछ फॉर एग्जांपल देखिए, जो फॉरेन सॉवरन होते हैं, डिप्लोमेट्स होते हैं, एलियन एनिमीज़ जो होते हैं, फॉरेन आर्मी के जो लोग होते हैं, वारशिप्स होते हैं, या फिर प्रेसिडेंट और जो गवर्नर होते हैं। ये article 361 of the constitution, Indian constitution में जो हमारे बताया गया है, प्रेसिडेंट और गवर्नर को जो उनको प्रिविलेज दिए जाते हैं, तो इन लोगों को, और ऐसे और भी बहुत लोग होते हैं जिन्हें एग्जाम्पशन मिली होती है वो एवरी पर्सन वाले टर्म से, राइट। अब सेक्शन थ्री ऑफ आईपीसी को देख लेते हैं, कहता है punishment of offences committed beyond but which by law may be tried within India. अब देखिए एक एग्जांपल से मैं समझाती हूँ। सपोज करें कि कोई पर्सन जो है, इंडियन पर्सन जो है, विदेश में जाके कोई ऑफेंस कमिट कराता है, लेकिन वो ऑफेंस विदेश में तो उसके एक्ट को ऑफेंस नहीं समझा जाता, वहाँ एक नॉर्मल है, लेकिन वही सेम एक्ट जो है इंडिया में जो है उसे ऑफेंसिव एक्ट माना जाता है। तो वो ये कह के नहीं बच सकता कि भी विदेश में तो आईपीसी एप्लीकेबल नहीं है और वो जो एक्ट है वो एक ऑफेंसिव एक्ट नहीं है, लेकिन हमारे देश में तो वो एक ऑफेंसिव एक्ट है, तो वो जब भी हमारे देश में वापस आएगा और वो जहाँ भी पकड़ा जाएगा with in territory of India, वहाँ पर उसके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी और उसको सज़ा दी जाएगी, वो इससे बच नहीं सकता। तो ये एक लीगल फिक्शन क्रिएट करता है सेक्शन थ्री कि भाई जैसे कि उस पर्सन ने उस ऑफेंसिव एक्ट को अपने ही देश में किया हो और अपने देश में वो पनिशेबल है तो उसको उसके लिए लाइबल किया जाएगा। तो इसमें एक मैक्सिम यूज़ होती है, this is crimen transit trahit personam, which means crime follows, मतलब कि भी अगर आप कोई क्राइम करते हो तो वो आपको फॉलो करेगा। आप जैसे ही अपनी टेरिटरी में आओगे जहाँ पर उसके लिए पनिशमेंट है तब आपको अरेस्ट करके आपको उसकी पनिशमेंट दी जाएगी, ये सेक्शन थ्री कहता है। अब इसको मैं एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे कि चाइल्ड मैरिज देख लीजिए, हमारे देश में एक ऑफेंस है, इलीगल है, आप बाल विवाह नहीं कर सकते। अब कोई पर्सन यहाँ से जाता है विदेश में और वहाँ पर उस एज के पर्सन से शादी करना वो चाइल्ड मैरिज कंसीडर नहीं किया जाता, वहाँ वो वैलिड होता है। लेकिन सेम अगर वही एक्ट अगर वो इंडिया में करता तो उसे आ, उसको पनिश किया जाता, उसको ऑफेंस समझा जाता चाइल्ड मैरिज को। अब वो वहाँ से शादी करके आ गया देश में तो वो ये नहीं कह सकता कि भी मैंने जहाँ शादी करी, जहाँ ये एक्ट हुआ वहाँ पर ये एक ऑफेंस नहीं था, लेकिन वो हमारे देश में तो ऑफेंस है, तो जैसे ही वो यहाँ पर आएगा उसे उस ऑफेंस के अंडर जो है उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा, उसको पनिशमेंट दी जाएगी। अब सेक्शन फोर ऑफ आईपीसी को देख लेते हैं क्या कहता है। Extension of code to extra territorial offence, मतलब कि एक्सटेंशन ऑफ कोड, इस आईपीसी कोड को जो है एक्सटेंड किया जा रहा है कि भी अपने जो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन है उससे बाहर भी आप किस तरह से इसको एप्लीकेबल कर सकते हैं टू एक्स्ट्रा टेरिटोरियल ऑफेंसेस, जो अपने टेरिटरी से अगर वो बाहर होता है। तो इसके तीन क्लोज है, देखिए। Any citizen of India in any place without and beyond India, मतलब कि भी कोई भी जो इंडियन सिटीज़न है, चाहे वो ऑफेंस अपने देश के अंदर करे या फिर अपनी टेरिटरी के बाहर जाके अगर वो कोई ऑफेंस करता है तो उस पर भी ये कोड जो है एप्लीकेबल होता है। नेक्स्ट क्लोज देखिए, any person on any ship और aircraft registered in India wherever it may be. अब कोई भी शिप हो गया या फिर एयरक्राफ्ट हो गया, अगर वो इंडिया में रजिस्टर्ड है और उस रजिस्टर्ड एयरक्राफ्ट या शिप पे कोई भी पर्सन, ज़रूर यहाँ सिटीज़न नहीं बोला है, एनी पर्सन, कोई भी पर्सन अगर कोई ऑफेंस कमिट करता है तो उस पर ये जो कोड जो है वो एप्लीकेबल होता है। Next third, any person in any place without and beyond India committed offence targeting a computer resources located in India. Computer resources जो है जो लोकेटेड है इंडिया में, इंडिया में है, अगर कोई विदेश में भी अगर कोई पर्सन बैठा है लेकिन वो हमारे इंडियन कंप्यूटर्स का इस्तेमाल कर रहा है, टारगेट कर रहा है ऑफेंस कमिट करने के लिए या फिर ऑफेंस कमिट कर रहा है, तो उस पर भी ये कोड जो है वो एप्लीकेबल होगा। सो, आप जब सेक्शन फोर पढ़ते हैं तो उसके साथ आप सेक्शन 188 ऑफ सीआरपीसी ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि वो ऑफेंस कमिटेड आउटसाइड इंडिया के बारे में है। सो सेक्शन फोर के साथ सेक्शन 188 ऑफ सीआरपीसी ज़रूर देखिएगा आप।
सेक्शन वन से लेकर फोर तक इतना ही इम्पोर्टेंट था, उसमें बस एक जो एक्स्ट्रा जो आपको जानने की ज़रूरत है वो है एडमिरल्टी जुरिस्डिक्शन। ये क्या होता है कि अगर कोई ऑफेंस जो है, जैसे कि सेक्शन फोर में बताया कि भी कोई भी रजिस्टर्ड एयरक्राफ्ट या फिर शिप है, अगर वहाँ पर कोई भी पर्सन जो कोई ऑफेंस कमिट करता है तो उस पर ये कोड जो है वो एप्लीकेबल होगा। अब अगर वो जो शिप है वो ज़रूरी नहीं है कि वो इंडियन टेरिटरी के ही अंदर हो, वो हो सकता है कहीं पर भी चल रहा हो शिप, समुंदर में कहीं पर भी हो। अगर वो हाई सीज़ के अंदर है तो वहाँ पर एडमिरल्टी जुरिस्डिक्शन भी एप्लीकेबल होगा। वो ऑफेंसेस जो हाई सीज़ के अंदर हो जाते हैं, लेकिन अगर सपोज़ करिए कि भी ये नहीं पता चल पा रहा है कि भी वो किसके जुरिस्डिक्शन के अंदर आ रहा है, कि भी वो किस देश के जुरिस्डिक्शन टेरिटरी के अंदर अगर वो आ रहा है जहाँ पर नहीं पता चल पाता है इसका, तो वहाँ पर एडमिरल्टी जुरिस्डिक्शन को अपनाया जाता है। मतलब हाई सीज़ में जो ऑफेंसेस होते हैं वो एडमिरल्टी जुरिस्डिक्शन में आते हैं। सो, ये था सेक्शन वन से लेकर फोर तक का सारे इन्फॉर्मेशन। अब इसमें एक लैंडमार्क केस भी है, वो ये है कि भी एनरिका लेक्सी का ये केस है, ये बहुत ही पॉपुलर केस भी रहा है। इसमें क्या होता है, एक इटालियन शिप होता है जो केरला में जो समुद्र तट के पास जो होते हैं, जो फिशरमैन होते हैं, मछुआरे जो होते हैं, तो ये इटालियन शिप जो है वहाँ से गुजर रहा होता है और ये जो लोग हैं वो उस फिशरमैन की जो बोट है उस पर फायरिंग कर देते हैं। तो उसमें ग्यारह लोग होते हैं और दो लोग जो है उसमें से मर जाते हैं। तो उन्हें केरला में अरेस्ट कर लिया जाता है इन लोगों को, इटालियन लोगों को जो शिप में थे, और उन पे एफआईआर रजिस्टर की जाती है और उस पर अगेंस्ट कार्रवाई की जाती है। तो ये इटालियन जो लोग होते हैं ये हाई कोर्ट में, केरला हाई कोर्ट में एक रिट पिटीशन फाइल करते हैं एफआईआर को क्वैश करवाने के लिए। लेकिन आ, ये मैटर जो है फिर आगे देखा जाता है, वो ये कहते हैं कि भी आ, स्टेट का जो है कोई जुरिस्डिक्शन नहीं बनता है, मतलब ये टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन से बाहर था, तो आप जो है देश का कानून जो है पेनल कोड को जो है उस पर एप्लीकेबल नहीं कर सकते। लेकिन केरला हाई कोर्ट कहती है कि भी वो सी जेड और ई ई जेड जो है इकोनॉमिकल जोन जो है उसके अंडर आता है, तो भी स्टेट की आ, जो है पावर बनती है उनके अगेंस्ट एफ I R register करने की। लेकिन जब ये रिट पिटिशन फाइल की जाती है तो ये जो मैटर जो है सुप्रीम कोर्ट में प्रमोट कर दिया जाता है, भेजा जाता है, और वो सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि भी हाँ जो ये इस तरह का जो मैटर है जहाँ पे दो नेशनल्स की बात, दो नेशनैलिटीज़, दो कंट्रीज़ की अगर बात हो रही है, तो ये जो मैटर है स्टेट के जुरिस्डिक्शन में तो नहीं आता, लेकिन यूनियन के जुरिस्डिक्शन में ज़रूर आता है, सेंटर के जुरिस्डिक्शन में ज़रूर आता है, तो इनके अगेंस्ट जो है एफआईआर रजिस्टर की जाएगी और कार्रवाई की जाएगी। लेकिन ये जो पावर है, ये जो राइट है, ये सेंटर का है, ना कि स्टेट का है। और यूएन चार्टर को भी जब आप पढ़ेंगे तो इस तरह का अगर जो मैटर आता है तो उसमें भी क्लियरली मेंशन किया गया है कि भी स्टेट का मैटर नहीं है, ये सेंटर का, यूनियन का मैटर है। सो, ये सारा था सेक्शन वन से लेकर फोर तक। एंड आई होप कि वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe ज़रूर करें मेरा channel. And thank you for watching.